हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk Channel में स्वागत है। यह एक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसमें आप सीखेंगे Convex Lens और Concave lens के रिलेटेड जो न्यूमेरिकल होते हैं, Lens formula के साथ जो करते हैं, उन्हें सोल्व करना। इस वीडियो में सभी टॉपिक जो है बहुत बारीकी से सिंपल से सिंपल लैंग्वेज में क्लियर किए जाएंगे। अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट देख ली तो आप बहुत ईजिली Convex Lens या फिर Concave lens से रिलेटेड न्यूमेरिकल सोल्व कर पाएंगे। सबसे पहले हम इसमें साइन कन्वेंशन की बात करते हैं। जो Convex Lens होता है आपको पता है बीच में मोटा और किनारों से पतला होता है, और जो Concave lens की पहचान है सेंटर से पतला और किनारों पर मोटा होता है। साइन कन्वेंशन की बात करते हैं, जितने भी डिस्टेंस इसके होते हैं, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, इमेज का डिस्टेंस या फिर फोकल लेंथ, ये सभी हम लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मेजर करते हैं। तो आपने ध्यान से समझना, अगर हम कोई डिस्टेंस लेफ्ट साइड पे मेजर करते हैं तो उसका साइन नेगेटिव होता है लेफ्ट साइड के लिए, और अगर राइट साइड की तरफ राइट साइड की तरफ कोई डिस्टेंस मेजर किया जाता है तो उसका साइन हम पॉजिटिव लेते हैं। तो याद हो गया, राइट साइड पॉजिटिव और लेफ्ट साइड नेगेटिव। इसी तरह से अगर हम किसी ऑब्जेक्ट की हाइट या इमेज की हाइट मापनी होती है तो प्रिंसिपल एक्सिस से मेजर करते हैं। अगर किसी की हाइट हम अपवर्ड मेजर करते हैं तो वो पॉजिटिव होगी, अगर डाउनवर्ड मेजर करते हैं तो वो नेगेटिव होगी। अब हम समझ लेते हैं कि कुछ ऐसे रूल्स या कह लो ट्रिक्स जिनसे आप बहुत ईजिली बहुत फास्ट इनके सिंबल समझ पाएंगे जब आप स्टेटमेंट पढ़ेंगे किसी भी न्यूमेरिकल की। टॉपिक अपने याद रखना, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यू से लिखा जाता है, इमेज के डिस्टेंस को हम वी से लिखते हैं, फोकल लेंथ को हम स्मॉल लेटर एफ से लिखते हैं। अब इनके सिंबल तो पता लग गया, अब इनके साइन के बारे में बात करते हैं। जो ऑब्जेक्ट होता है वह हमेशा लेंस की लेफ्ट साइड में रखा जाता है, तो इसलिए ऑब्जेक्ट तो हमेशा लेफ्ट साइड पर होगा, तो उसकी ऑप्टिकल सेंटर से दूरी लेफ्ट साइड पे क्या मानते हैं, नेगेटिव। तो you always negative होगा, चाहे Convex Lens है तो भी यू की वैल्यू नेगेटिव होगी, अगर Concave lens है तो भी यू की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी। कहने का मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दोनों में नेगेटिव लेना है आपने। तो आप स्टेटमेंट पढ़ें, अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है तो आपको कुछ ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं, यू की वैल्यू दी है, मतलब you object का डिस्टेंस फाइव सेंटीमीटर दिया तो आपने माइनस फाइव लिख देना है। नेक्स्ट बात करते हैं फोकल लेंथ की। जब भी कोई रेस Convex Lens की तरफ आती है तो आफ्टर Refraction वह राइट साइड फोकस पर मीट करती है, तो वहाँ पर राइट साइड वाले फोकस की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी। राइट साइड पर जो डिस्टेंस होता है पॉजिटिव, तो इसलिए Convex Lens के लिए जो फोकल लेंथ की वैल्यू लेंगे उस पर आपने पॉजिटिव सिंबल यानी प्लस का साइन डालना है। और जो Concave lens है वो कौन सा लेंस होता है, डाइवर्जिंग, यानी कि वो आने वाली रे ऑफ लाइट को बिखेर देता है, फैला देता है। तो जब रे ऑफ लाइट आती है तो वो आगे की तरफ बिखर जाती है, तो बैक अगर उसको डॉटेड मिलाया जाए तो वो उसका लिंक लेफ्ट साइड वाले फोकस के साथ होता है। इसलिए जो Concave Lens होगा लेफ्ट साइड पे नेगेटिव साइन डालते हैं, लेफ्ट साइड पे जो डिस्टेंस मेजर करते हैं तो फोकल लेंथ जो Concave Lens का होगा नेगेटिव और Convex Lens का फोकल लेंथ अपने याद रखना है पॉजिटिव लेना है। रही बात इमेज की, अगर इमेज लेफ्ट साइड पे बनती है तो वह वर्चुअल होती है और उसका साइन होता है नेगेटिव, और अगर इमेज राइट साइड पर बने तो उसे रियल इमेज कहते हैं और उसका साइन क्या होता है, पॉजिटिव डिस्टेंस होगा उसका। अब हम बात करते हैं मैग्निफिकेशन की। मैग्निफिकेशन का फार्मूला है v upon you, जो कि मिरर फार्मूला से थोड़ा सा मिलता है। जब कॉनकेव मिरर या फिर कॉन्वेक्स मिरर से रिलेटेड न्यूमेरिकल करते थे हम तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू सेम कुछ इसी तरह से लेते थे, लेकिन हाँ minus V upon U value ली जाती थी। इसी तरह से मैग्निफिकेशन की वैल्यू हम height of image upon height of object से भी निकाल सकते हैं। मैग्निफिकेशन जो होता है, जिसे एम से डिनोट किया जाता है, ये एक तरह से रिलेशन बताता है कि जो इमेज का साइज़ है वो ऑब्जेक्ट के साइज में कितना बड़ा है। अगर तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू जीरो से ज़्यादा और एक से छोटी आती है, अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू वन से छोटी आएगी, जैसे zero point five, zero point two, zero point seven, zero point eight या जीरो पॉइंट नाइन, तो हम लिखेंगे डिमिनिश्ड, जो इमेज का साइज होगा वह छोटा होगा ऑब्जेक्ट के मुकाबले। अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू एग्जैक्ट वन आ जाती है तो इसका मतलब है जितना ऑब्जेक्ट का साइज है, हाइट है, कहने का मतलब उतनी ही हाइट इमेज की होगी। और अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू वन से ज़्यादा आती है तो इसका मतलब जो इमेज की हाइट होगी वह इनलार्ज्ड होगी। इमेज का साइज लिखते समय आपने जो साइन है उसे इग्नोर करना है, उसे इग्नोर करना है, साइन को नहीं देखा जाता जब ये साइज लिखे जाते हैं। अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू पॉजिटिव आती है, पॉजिटिव सिंबल है, तो वह वर्चुअल एंड इरेक्ट होती है, और अगर नेगेटिव आए तो वह इन्वर्टेड और रियल एंड इन्वर्टेड होती है। इन्वर्टेड मतलब इमेज उल्टी बनी होगी, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे की तरफ, कुछ जैसे ये एरो डाला गया नीचे की तरफ बनेगी। अगर पॉजिटिव सिंबल है तो इसका मतलब, मतलब इमेज ऊपर की तरफ बनी है, मतलब सीधी बनी है। और न्यूमेरिकल सोल्व करने के लिए जो Lens formula है वो क्या है, one upon F equal one upon V minus one upon U, जो कि मिरर फार्मूला से ही के जैसा ही है, बस फ़र्क क्या है कि उसके सेंटर में हम प्लस डालते हैं मिरर फार्मूला में, यहाँ पर प्लस होता है, और Lens formula में यहाँ पर अपने याद रखना माइनस डालना है। तो फर्स्ट न्यूमेरिकल हम करते हैं। अब बहुत सिंपल आपको ये न्यूमेरिकल लगेंगे क्योंकि आपका बेसिक क्लियर हो चुका है। तो an object is placed 50 centimetre from a lens, तो ऑब्जेक्ट क्या 50 सेंटीमीटर रखा गया है लेंस के सामने, और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हम हमेशा क्या लेते हैं, नेगेटिव बताया था मैंने। तो यहाँ लिख लेंगे कि जो u की वैल्यू है वह नेगेटिव 50 सेंटीमीटर। आगे कहा गया है डैट प्रोड्यूस वर्चुअल इमेज, तो जो वर्चुअल इमेज होती है वो उसका डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होता है। तो याद रखना, अगर तो रियल इमेज कहा गया है तो हमने उसके डिस्टेंस को क्या मानना होता है, पॉजिटिव। अगर वर्चुअल कहा गया है तो उसके डिस्टेंस को क्या मानते हैं, नेगेटिव। तो यहाँ पर टेन सेंटीमीटर है, तो वर्चुअल इमेज के लिए इमेज का डिस्टेंस हम नेगेटिव मानते हैं, रियल के लिए पॉजिटिव। और निकालना क्या है इसमें, calculate focal length, focal length निकालनी है। तो इस क्वेश्चन में बहुत इंटरेस्टिंग है कि हमें पता ही नहीं है कि कौन सा लेंस है। तो कैसे पता लगेगा कि कौन सा लेंस है? अगर तो इसकी वैल्यू नेगेटिव आई फोकल लेंथ की तो समझ लेना Concave lens है। अगर फोकल लेंथ की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो वह Convex Lens होगा। तो लेंस फार्मूले में वैल्यू फिल कर देते हैं। क्या था, one upon F equal one upon V minus one upon U. तो वन अपॉन वी यानी कि क्या, कौन सी वैल्यू फिल करेंगे, वन अपॉन माइनस टेन, क्योंकि वैल्यू नेगेटिव है, वर्चुअल इमेज है, बीच में माइनस, फॉर्मूला के सेंटर में माइनस है, और वन अपॉन यू यानी कि माइनस फिफ्टी। अब सेंटर में दो नेगेटिव साइन होगा तो बीच में प्लस का सिंबल आ जाएगा, तो हम इसको कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, one upon ten plus one upon fifty, और ये वाला माइनस हम ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देंगे। अब इन दोनों का हम एलसीएम लें तो एलसीएम क्या इन दोनों का आएगा, इनका एलसीएम आ जाएगा फिफ्टी, और सोल्ड करने के बाद यहाँ माइनस फाइव और यहाँ प्लस वन, इनको आपस में एलसीएम लिया, टेन से डिवाइड किया, टेन को फिफ्टी से डिवाइड किया फाइव, फाइव को वन से फाइव, और ये आ गया माइनस फोर अपॉन फिफ्टी। ये किसकी वैल्यू चल रही है सारी, वन अपॉन एफ की। तो अब इसको रेसिप्रोकल करेंगे क्योंकि हमने वन अपॉन एफ नहीं, एफ निकालना है, यानी कि फोकल लेंथ निकालनी है। तो अगर इसको हम रेसिप्रोकल करते हैं तो ये हो जाएगा माइनस फिफ्टी अपॉन फोर, और कटिंग करने के बाद इसका आ गया माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे लिख देंगे हम the negative value shows that the lens is concave, ये Concave Lens होगा, इसकी वैल्यू नेगेटिव आ गई। अब नेक्स्ट न्यूमेरिकल निकालते हैं। तो नेक्स्ट न्यूमेरिकल करते हैं, तो रूल क्लियर है आपको, बहुत सिंपली ये क्लियर हो जाएगा। कैसी है स्टेटमेंट देखिए जल्दी से। एक Convex Lens of focal length ten centimetre, क्या बताया था, Convex Lens हो तो फोकल लेंथ को क्या मानते हैं, पॉजिटिव, यानी कि इसकी वैल्यू हम क्या लिखेंगे, टेन सेंटीमीटर। ओके, आगे is placed at a distance of twelve centimetre from a wall. तो यहाँ पर ध्यान देखना, जो ये लेंस है यह दीवार से ट्वेल्व सेंटीमीटर दूर रखा गया है, और how far the lens should be an object place, और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस इसमें पूछा गया है। तो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हमें नहीं बताया गया, तो इसमें हमें वॉल का डिस्टेंस बताया गया है जहां पर इमेज बनेगी, यानी कि इमेज का डिस्टेंस हमें पता है और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हमने निकालना है। तो यहाँ पर वॉल है, यहाँ पर कुछ ना कुछ स्क्रीन लगानी पड़ती है हमें, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, इमेज यहाँ पर बनेगी। तो ऑब्जेक्ट कहाँ पर रखना है कि इमेज वॉल पर बने, ये पूछा गया है। तो इमेज का डिस्टेंस एक तरह से हमें गिवन है, इसमें बताया गया है कि how far from the lens should an object place so far real image on wall, कि वॉल पर रियल इमेज बने। रियल इमेज जब होती है तो उस इमेज का डिस्टेंस क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो इसका मतलब v equal to लिखेंगे हम 12 सेंटीमीटर, इसे की वैल्यू पॉजिटिव लेंगे। लास्ट जो हमने न्यूमेरिकल किया उसमें वर्चुअल इमेज की बात की थी तो हमने v को नेगेटिव लिया था। अब रियल इमेज की बात हो रही तो v हमारा पॉजिटिव होगा और u हमने इसमें निकालना है। तो हमारा ये फार्मूला है one upon F equal one upon V minus one upon U. इसमें u की वैल्यू हमें नहीं पता, इसकी वैल्यू हमें मालूम है। तो जिन जिन की वैल्यू हमें पता है वो एक साथ लिख दे तो फॉर्मूला कुछ इस तरह से बन जाएगा, one upon V minus one upon F, और ये वन अपॉन यू को साइड पे कर दें तो वन अपॉन यू. अब इन दोनों की वैल्यू हमें पता है तो हम यहाँ पे फिल कर लेते हैं। हम इसे ऐसे लिख सकते हैं one upon U equal one upon V minus one upon F, और यहाँ जल्दी से वैल्यू फिल करें इनकी। तो v की वैल्यू कितनी है twelve, one upon twelve minus focal length की कितनी है टेन, वन अपॉन टेन। इन दोनों का हम लेंगे एलसीएम, नीचे स्पेस कम है तो यहाँ पे लिख लेते हैं। इन दोनों का अगर हम लेते हैं एलसीएम तो वो आएगा सिक्सटी, ट्वेल्व को सिक्सटी डिवाइड किया फाइव, ऊपर मल्टीप्लाई जैसे हम छोटे क्लासेस में करते हैं, इसको डिवाइड किया एलसीएम को सिक्स, ऊपर मल्टीप्लाई सिक्स, और ये हमारे पास आ गया माइनस वन अपॉन सिक्सटी। तो वन अपॉन यू इक्वल आया है one upon sixty minus one upon sixty. इन दोनों को रेसिप्रोकल करेंगे तो यू की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी माइनस सिक्सटी। तो इसमें हमने ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी बताना था कि ऑब्जेक्ट को कहाँ पर रखें, तो ऑब्जेक्ट को हम ऑप्टिकल सेंटर के सामने लेफ्ट साइड पर सिक्सटी सेंटीमीटर की दूरी पर रखेंगे, सिक्सटी सेंटीमीटर। इस क्वेश्चन को आप नोटबुक पर उतार लें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, न्यूमेरिकल करते हैं, जिसमें मैग्निफिकेशन की वैल्यू भी यूज़ होगी। तो मैं आपको सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहा हूं, तो आप इसको नोट कर कर रखें। नेक्स्ट न्यूमेरिकल करते हैं, ए फाइव सेंटीमीटर टाल ऑब्जेक्ट। तो इसमें ऑब्जेक्ट की हाइट बताई गई है, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस नहीं है, टाल कहा गया तो ऑब्जेक्ट की हाइट है। तो इसको लिख लेते हैं H O equal five centimetre in front of convex lens. तो ये Convex Lens है, फोकल लेंथ बताइए ट्वेंटी, तो Convex Lens की फोकल लेंथ क्या बताई थी, नेगेटिव लेने की पॉजिटिव, पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं Convex Lens के समय फोकल लेंथ की। The distance of object from lens, तो हमें ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस भी गिवन है थर्टी सेंटीमीटर, और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कोई भी लेंस हो आपने याद रखना नेगेटिव वैल्यू लेते हैं हम ऑब्जेक्ट की, यू की वैल्यू नेगेटिव ली जाती है। पूछा गया है find position, nature and size of image.
पोजीशन, नेचर और साइज ऑफ इमेज वाले समय ही बच्चों को अक्सर कन्फ्यूज़न होती है, सभी कन्फ्यूज़न दूर होगी आपकी। तो सबसे पहले तो हम Lens formula लगाएंगे। तो इसमें हमें फोकल लेंथ की वैल्यू भी फिल कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस भी फिल कर सकते हैं, ये नहीं फिल कर सकते। तो जो वैल्यू नॉन नॉन इकट्ठा कर देंगे। अगर वन अपॉन यू को हम इधर ले आते हैं तो क्या बनता है हमारा फॉर्मूला यहाँ पर वन अपॉन वी, और वन अपॉन यू को वन अपॉन एफ की तरफ लेके जाएंगे तो one upon F plus one upon U हो गया। ये नेगेटिव था, इधर आकर पॉजिटिव हो गया। अब इसमें वैल्यू फिल कर देते हैं, one upon V equal one upon focal length की वैल्यू है ट्वेंटी प्लस यू की वैल्यू है नेगेटिव, तो यहाँ पर नेगेटिव साइन आ जाएगा इसका यू का, माइनस वन अपॉन थर्टी, इसका साइन ऊपर शिफ्ट हो गया। अब इन दोनों का एलसीएम लेके सोल्व करेंगे तो, तो वैल्यू आ जाती है यहाँ पर सिक्सटी एलसीएम आ गया, ट्वेंटी को थ्री का थ्री, सिक्सटी टू का ऊपर two multiply minus two, one upon V है, और ये कर करा कर आ गया सोल्ड वन अपॉन सिक्सटी, तो वी की वैल्यू आ गई सिक्सटी। तो यहाँ पर वी की वैल्यू हमने निकाल ली है सिक्सटी सेंटीमीटर, इस वी की सिक्सटी सेंटीमीटर वी की वैल्यू आगे रेसिप्रोकल करेंगे उसे। नेक्स्ट हमने निकालनी है size of image. Size of image के लिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। मैग्निफिकेशन के दो वैल्यू फॉर्मूलास हैं, वी अपॉन यू और height of image upon height of object. ये दोनों आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो इन दोनों को आपस में इक्वल लिख लेते हैं कि दोनों की वैल्यू मैग्निफिकेशन के इक्वल है। तो इस तरह से लिखेंगे, height of image upon height of object equal V upon U, distance of image upon distance of object. इसमें हाइट ऑफ इमेज हमने निकालनी है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें पता है कितनी वैल्यू है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट की, फाइव सेंटीमीटर, और डिस्टेंस ऑफ इमेज कितना है सिक्सटी, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट कितना है माइनस थर्टी। तो ये फाइव कटिंग करने के बाद यहाँ पे टू आ जाता है, यहाँ पर माइनस वन, फाइव भी उधर जाएगा, मल्टीप्लाई होगा, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी two into five upon minus one, ये आ गया माइनस टेन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर इमेज का डिस्टेंस क्या है, पॉजिटिव है, तो इसकी पोजीशन क्या आ गई, पोजीशन पूछी गई है, तो यह है right side of the lens बनेगी। पॉजिटिव डिस्टेंस हो तो image right side of the lens बनती है। सेकंड नंबर पर बात करते हैं इसके नेचर की, तो इसकी नेचर क्या होगी, रियल एंड इन्वर्टेड, क्योंकि जब इमेज का डिस्टेंस पॉजिटिव हो तो इमेज लेंस के केस में होती है रियल एंड इन्वर्टेड, यानी कि उल्टी बनेगी इमेज।
थर्ड पूछा गया size of the image formed, तो इमेज का साइज हम देखें तो टेन सेंटीमीटर है, जबकि ऑब्जेक्ट का है फाइव सेंटीमीटर, तो इसे लिखेंगे मैग्नीफाइड, ये ऑब्जेक्ट से बड़ी है, ऑब्जेक्ट का साइज फाइव सेंटीमीटर और इमेज का टेन सेंटीमीटर, तो इसे मैग्नीफाइड लिखेंगे। नेक्स्ट न्यूमेरिकल है Concave lens से रिलेटेड। इसमें कि an object height five centimetre placed in front of concave lens. Object की हाइट यानी कि एच ओ गिवन है फाइव सेंटीमीटर और ये Concave lens है, तो फोकल लेंथ इसकी हम क्या मानेंगे, नेगेटिव मानेंगे, minus ten centimetre. Distance of object हमें दिया गया है ट्वेंटी सेंटीमीटर, वो तो हम हमेशा नेगेटिव मानते हैं। Find position, nature and size of image कहा गया है। इस मिरर फार्मूला में हमें फोकल लेंथ के बारे में पता है और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के बारे में पता है, वी हमें नहीं पता। तो वन अपॉन यू को वन अपॉन एफ के साथ भेज देंगे, जिससे हमारा फार्मूला बन जाएगा one upon V equal one upon F. ये वन अपॉन यू नेगेटिव वाला इधर अगर प्लस हो गया, प्लस वन अपॉन यू, और इसमें वैल्यू फिल कर देंगे हम one upon V equal one upon minus one upon ten, तो ये माइनस टेन था, माइनस ऊपर शिफ्ट कर दिया, प्लस वन अपॉन माइनस ट्वेंटी है, तो माइनस ट्वेंटी इसका माइनस यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। अब इन दोनों का अगर हम एलसीएम लेते हैं तो ट्वेंटी आता है, यहाँ पर आता है माइनस टू, यहाँ पर आता है माइनस वन और ये माइनस थ्री अपॉन ट्वेंटी। तो one upon V equal to हो गया माइनस थ्री अपॉन ट्वेंटी। तो वी की वैल्यू इस हिसाब से क्या बनेगी, जब इसको रेसिप्रोकल करेंगे तो हो जाएगी माइनस ट्वेंटी अपॉन थ्री, यानी कि वी की वैल्यू हमारी बन जाती है माइनस ट्वेंटी अपॉन थ्री। इसे सोल्व करने के बाद आ जाता है minus six point six seven, minus six point six seven. Image का डिस्टेंस इसमें नेगेटिव है, तो इसलिए इसकी पोजीशन की बात करें तो जो इमेज होगी वह left side of the lens virtual and erect बनेगी। अब बात करते हैं साइज ऑफ इमेज और नेचर के। इमेज डिस्टेंस नेगेटिव आया है, यानी कि इस डायरेक्शन में है लेफ्ट साइड पे, तो जो इमेज होती है वह वर्चुअल एंड इरेक्ट होती है। अब बात करते हैं साइज ऑफ इमेज की, तो इसके लिए वही मैग्निफिकेशन वाला formula, height of image upon height of object equal image distance upon object distance. तो हाइट ऑफ इमेज निकालनी है तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें मालूम है फाइव है, और वी यानी कि जो इमेज का डिस्टेंस है वो है माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, जिसे हम इजी कैलकुलेशन के लिए इसकी ये वाली value minus twenty upon three लिख लेते हैं।
माइनस ट्वेंटी अपॉन थ्री, ये क्या हो गया इमेज डिस्टेंस डिस्टेंस, और जो ऑब्जेक्टिव डिस्टेंस है वो है माइनस ट्वेंटी। और जब कैलकुलेशन करेंगे, इसके अपॉन वन डाल लेते हैं, तो क्या होगा माइनस ट्वेंटी अपॉन थ्री, और ये रेसिप्रोकल हो जाएगा one upon minus twenty, twenty से ट्वेंटी कैंसिल, और हमारे पास क्या क्या बचा, इधर बचा हमारे पास height of image upon five, इधर बचा वन अपॉन थ्री, ये फाइव उधर चला जाएगा और हाइट ऑफ इमेज हमारे पास क्या आ जाएगी फाइव अपॉन थ्री सेंटीमीटर। और नेक्स्ट न्यूमेरिकल है कि a ten centimetre object in front of convex lens, जो ऑब्जेक्ट है उसकी जो हाइट है वो है टेन सेंटीमीटर और वह Convex Lens है, फोकल लेंथ उसकी क्या है, फोकल लेंथ उसकी है थर्टी सेंटीमीटर, ये हम पॉजिटिव मानेंगे। और डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट हमें कितना गिवन है ट्वेंटी सेंटीमीटर। पोजीशन, नेचर और साइज बतानी है। तो Lens Formula में हमें फोकल लेंथ और यू के बारे में पता है, तो वही हमने एक साथ लिख ली है। और जो यू है वो हम हमेशा क्या लेते हैं, नेगेटिव वैल्यू, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हम नेगेटिव ट्वेंटी सेंटीमीटर लिखते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को। अब ये वैल्यू हम यहाँ पे कर देते हैं फिल, तो वन अपॉन थर्टी माइनस, ये नेगेटिव साइन सेंटर में आ गया, वन अपॉन ट्वेंटी, इनका हम करेंगे एलसीएम, तो यहाँ पर सिक्सटी आता है और यहाँ पर आ जाएगा टू माइनस थ्री और minus one upon sixty, one upon V, तो वी की वैल्यू आ गई माइनस सिक्सटी। जो इमेज डिस्टेंस है उसकी वैल्यू माइनस सिक्सटी आई है।
इमेज की जो पोजीशन होगी वह left side of the lens virtual and erect होगी।
अब साइज़ की बात करें तो मैग्निफिकेशन वाला फार्मूला वही H I upon H O, यानी कि टेन सेंटीमीटर है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। वी अभी निकाला हमने माइनस सिक्सटी, यू हमारे पास था माइनस ट्वेंटी, कटिंग करने के बाद थ्री आ गया और एच आई उधर ये टेन जाकर मल्टीप्लाई होगा थ्री इंटू टेन और हाइट ऑफ इमेज आ जाएगा थर्टी सेंटीमीटर। तो ये आपकी image virtual erect and magnified, क्योंकि इमेज का डिस्टेंस नेगेटिव है। और ये जो साइज बता रहा है ये साइज है, यह ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा है, वर्चुअल इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड, यानी कि जो इमेज है वह बड़ी बनी है। Thanks for watching.